जय हिंदो सो स्वागत एक बाफ है से आज दुन बर की तमाम बड़ी खबरों में पहली अपडेट में जानेंगे राहुल गांदी को पधान मंत्री बनाने का कॉंग्रेसियों ने ले लिया संकलपा सुरू की 53 किलोमीटर की यत्रा तो वहीं राहुल गांदी को मिलना ही जनम दिन की बदाईयां मलिका अजुन खडगे ने बताया लाखों लोगों की आवाज तो धर नरिश टिकेत ने बीजे पी पर बोला जमकर हमला बोले इन्होंने देश को बंदर बना दिया तो वहीं कमलनात किया गुआई में कॉंग्रे दामादा और डीलर पर चलती है तो वहीं समराच चौदी ने तेई जून को हने वाली बैठक पर बोला जमकर हमला कहा विपाक्ष के नेता तीन-तीन महीने के लिए पधानमंत्री बनना चाते हैं और भी बड़ी खबरों को जानेंगे विस्तार से लेकिन उससे पहले अधिय में उतर गई है प्रदेस कॉंग्रेस रणानीती के तहता लगाता जनता के बीच जाकर कारक्रमों का आयोजन भी कर रही है इसी कड़ी में रैवार को कॉंग्रेस के पूर्वराष्ट्य अजच्छा राहुल गांदी के तरेपनवे जन्म दिन के अवसर परा रैवार को तरे जली देकर समाथ हुई पदियात्रा के अवसर परा प्रदेस कॉंग्रेस सद्यच्छ राजेश ठाकर ने कहा कि देश में आम जनता की बात करने के बजाए मन की बात करने में लोग लगे हुए हैं महंगाई बेरोजगारी नौजवानों किसानों मजदूरों के मुद्दों परा कोई भी बात नहीं हो रही बाहन बेटियों की जत खत्रे में हैं उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस ने आजा धर्ती आवा को नमन करा ये संकल्प ले लिया है कि लाहुल गांदी को पधनमंत्री बना करा देश को टूटने से बचाना हैं आपको बता देए कि युवाक कॉं कॉंग्रेस के एक एक सिपाही घरगर जाकर राहुल गांदी के संदेश को पहुंचाने का काम करेंगे आपको बता दे कि फिलाला कॉंग्रेसियों ने संकल्प ले लिया है कि 2024 में राहुल गांदी को पधनमंत्री बना कर देश को टूटने से बचाना है अवली बड़ी और सद्धाच्य मलेकाजून ख़गे ने भी राहुल गांदी को जनम देन की बढ़ाई दी जिसमें उन्होंने राहुल गांदी से कहा कि उनका सहस काफी सरानिया हैं और वो लगातारा सच बोलना जादी रखें धाई काफी सरहानिय हैं आप करुणा और सदभाव का संदेश फैलाते हुए सत्ता के लिए सच बोलना जादी रखें और लाखों भातियों की आवाज बने तो वहीं कॉंग्रेस पार्टी के आधिकारे ट्विटर हैंडल से भी राहूल गांदी को जनम दिन की बधाई दी गई है ज अपने महबत की दुकान को जनम दिन मवारखो कॉंग्रेस सद्दच के अलाबा पार्टी के तमाम नेता उने भी अपने पूर्वराष्ट अध्यर्च राहूल गांदी को जनम दिन की बधाईयां दी हैं पार्टी के नेता और कारिकरता राहूल गांदी की भाराज जोड़ यात्रा की किलिप सेयर कर रहे हैं और उन्हें जनता की बेबाक आवाज बता रहे हैं अवली बड़े ख़वर किसान नेता नरेश्ट केत ने बीदेपी पर बोला जबज़स हमला बोले इन्होंने देश का बंदर बना दिया दरसल दोस्तों आपको बता दें कि भार्टी किस इन्हें सर्मानी चाहिए उन्होंने भाज़पा का नाम लिये बिना ये भी कहा कि ऐसा कानून बनाओ कि बदमास को सरयाम फांसी दी जाए और उसका लाइव चलाए जाए फिर देखो कि अपराद कैसे कम नहीं होंगे आपको बता दें कि भार्टी किसान यूनियन के अध्य जा रहे हैं इससे युवापीडी बिर्मित हो गई है रोजगार और विकास की बात करनी चाहिए नरेश टिकेत ने कहा कि अपरादी किसी भी मजहव का हो उसे अपरादी की द्रस्टी से देखना चाहिए बदमास आए दिन मार रहे हैं ऐसा कानून बनना चाहिए जिसमें सर आमा फासी पर लटका दिया जाए और उसका लाइव चले कि उस बदमास को उस समय फासी दी जाएगी वो सब टीवी पर चले देखिए फिर अफराद क्यों नहीं कम होंगे लेकिन ये लोग धोके से मार रहे हैं किसी को अपनी ताकत का गलत इस्तमाल नहीं करना चाहिए उन अरिवली खवर मध्यपरदेश में बड़ी जीत की तैयारी कर रही कॉंग्रेस पार्टी कमलनाथ की आगवाई में कॉंग्रेसियों का लग रहा जमावडा दरसल दोस्तों आपको बता दें कि जैसे जैसे विदानसबा चुनाव नजदी का रहे हैं वैसे वैसे कॉंग्रेस पत्रकारों से भी रूबरू होंगे मध्यपरदेश में बड़ानसबा चुनाव की अब उल्टी गिंती शुरू हो गई है ऐसी स्थिती में बार्टी जनता पार्टी के साथ साथ कॉंग्रेस भी अभी से पूरी ताकत लगा रही है और कमलनाथ धार्मिक नगरी उज्यन में आम सबा को संबोधित करने के लिए आ रहे हैं कमलनाथ पहले ही एलान कर चुके हैं इस बार मध्यपरदेश की जनता भाजपा को जवाब देगी उन्होंने एलान कर दिया है कि इस बार कॉंग्रेस पाटी मध्यपरदेश में पूरु भामत की सरकार बनाएगी अवड़ी ब सिंगल पॉंट एजेंडा सेट करने का प्रियास होगा लेकिन विपक्षी दलों का आपसी ठकराव ये बता रहा है कि ये रहा आसान नहीं है ब्यार के मुख्यमंतरी नितिस कुमार ने तेई जून को विपक्षी दलों की बड़ी बैठक बुलाई है ये बैठक इसले बुल और कॉंग्रिस को ही देख लीजिए पश्चिम मंगाल में दोनों एक दूसरे पर हमला बोल रहे हैं और पंचाच चनाप के दोरान एक दूसरे पर हिंसा का भी आरोप लगा रहे हैं अब सवाल ये भी है कि राहुल गांदी और मलिका जुन खड़ गे पश्चिम मंगाल के म टानसफर पोश्चिंक को लेकरा केंदर सरकार के अध्यादेश के मसले पर कॉंग्रिस पार्टी से समन्तन माँगा था लेकिन कॉंग्रिस इस पट चुपी साथ गई सके सातही केजिरबाला अब कॉंग्रिस पर एक भी हमला करने का मौका नहीं छोड़ रहे राजिष्थान के मुख्यमंत्री असो गहलोतारा बीजेपी की बसुंद्रा राजे के बीचा भाई बहन के रिष्टे वाला उनका बयाना इसका ताजा उधारन है आपको बता दें कि आवा ये गड़ बंदन सफल हो पाएगा या नहीं इसको लेकर सभी की निगाहें 23 जून के होने वाली बै बना लिया इसलिए करवाई नहीं की गई दरसल दोस्तों आपको बता दें कि राजिस्थान में विदान सभा चिनावा में अब कुछी महीने बाखी हैं दिल्ली और पंजाम में सरकार बनाने के बादा अब आमादमी पार्टी ने मिसन राजिस्थान के तहता अपना चाता है हम लोगों को राजनीती करनी नहीं आती है हम लोगों को पालिटेक्स करनी नहीं आती है हमको गंदगी करना नहीं आती है हमको किसी की रैली खराब करना नहीं आता है हम तो भारत को दुनिया का नंबर वंदेज बनाना चाते हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविं की सरकार आई तो बेचारा सचिन पैलेट रो रो कर मर गया कै कैका ठग गया कि पूर मुख्यमंत्री वसुंद्रा राजे पर ब्रश्टा चार को लेकर कारेवाई करो वसुंद्रा राजे को ग्रफतार करो लेकिन मुख्यमंत्री असो गहलोत कहते हैं कि नहीं मैं उन पर लगती हैं आपको बता दें कि राजिस्थान के श्री गंगानगर में राइवार को अर्विंद केज्रिबाल ने चुनावी संखनात कर दिया इस दोरान उन्होंने मुख्यमंत्री असुगहलोत पर जमकर हमला बोला उन्होंने कहा कि वसुंद्रा राजिय को असुगहलोत ने अपनी बहन बना लिया है इसलिए उन पर कोई भी कारवाई नहीं की जा रही अवड़ी बड़ी खवरा अपने वादे पूरे कर रही कॉंग्रेस पार्टी आप 200 यूनिट फिरी विजली देने के लिए लोगों से कराई जा रहे पंजी करण दरसल दोस्तों आपको बता दे के करनातक में सरकार बनाने के बाद से सिद्धा रमया के नित्रत में कॉंग्रेस पार्टी अपनी पांच गारंटियों को पूरा करने में लगी है हाली में सिद्धरमया सरकार ने सकती योजिना का सुबारंब भी कर दिया है वहीं ग्रैजियोती योजिना को लेकर भी रैवार से पंजीकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है इसी योजिना के पंजीकन के बारे में सरकार ने एक बयान भी जारी किया है इसके मताबिक ग्रैजि इनकी सरकार दरबारी दामादा और डीलर पर चलती है। जमकर हमला बुला उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस की सरकार 3D पर चलती है। कहा कि मुख्यमंत्री मनोलाल खटर पूरे हर्याना के मुख्यमंत्री है। उन्होंने कहा कि अब किसी जिले से पहले की तरह भेदवाब नहीं किया जाता। अमित्साने कहा कि हर्याना के किसान, जवान और खिलाडी धांकर हैं। ये तीनों ही हमारे देश की सान हैं। जब भी देश पर कोई विपदाई तो पंजाब हर्याना की जमीने चट्टान बनकर दुस्मनों के सीने छलनी कर दिये। साथी उन्होंने कहा कि पूरे देश को नसामुक्त करने का काम किया जा रहा है और हर्याना में भी ये अभियान सुरू हो चुका है। साथी ग्रह मंत्री अमित्ता ने लोगों से बड़ी अपील की कि पीम नरेन रमोदी को एक बार किरा प्रधान मंत्री बनाएं और हर्याना की सभी दस सीटें बीडेपी को जिताने का काम करें। समराठ चौधरी भी पहुँचे कारिक्रम को संबोधित करते हुए समराठ चौधरी ने 23 जून को पटना में होने वाली विपक्ची एकता की बैठक पर जम कर हमला बोला। जैसे तीन महीने नितिस कुमारा, तीन महीने अखले स्यादवा और तीन महीने ममता बनाजी सत्ता चलाएं। समराठ चौधरी ने कहा कि इसलिए मैं आप से निवेदन करता हूँ कि फिर एक बारा जबजस्त भावात से मोदी जी को देश की बागदोर दे दीजिए। ये थी अब तक की बहुत बड़ी खबरें, आज के लिए बस इतना ही और रोजना की ताजा खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबा कर सब्सक्राइब करें और घंटी बटन भी दबा दें, जल्दी मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिन, जय भारत